Hello everyone, good morning. तो देखिए ये दो ने वही दस ग्यारह बजे का टाइम है, मैं नहा के आ गई हूँ और अभी पूजा करने नहीं गई हूँ। तो आज मैं सोची कि चलिए मैं थोड़ा सा लंच का जो है उसको प्रिपेयर कर लेती हूँ, है ना। थोड़ा सा काम वाम हो जाता है तो फिर लंच बनाने में टाइम नहीं लगता है और फिर अपने को टेंशन भी नहीं होता। अगर पूजा करके आओ फिर पूरा स्टार्ट टू एंड करो तो बहुत टाइम लग जाता है और टेंशन होता है। तो इसीलिए मैं आज मैं बना रही हूँ LAUKI KE KOFTE. तो मैं बोली उसका थोड़ा सा प्रिपेयर प्रिपरेशन कर लेती हूँ। तो देखिए लौकी मैं अच्छे से छील के धो ली हूँ, धो धो के उसको फिर मैं किस रही हूँ, कद्दूकस कर रही हूँ। तो मैं बोली चलिए सब करके जितना ज़्यादा काम नहीं हो जाएगा ना तो उतना मेरे को फिर हल्का रहेगा, पूजा में भी मन लगेगा। अगर काम बचा रहता है ना तो पूजा में या दूसरे काम में फिर मन नहीं लगता है। तो ये देखिए मेरा, मेरी जो लौकी है वो कद्दूकस कर ली हूँ मैं, इतनी हुई है मेरी, है ना। अब इसको मैं इसके पानी को जिसको निचोड़ूंगी, पानी इसका निकाल के अलग करूँगी, क्योंकि इसमें फिर बेसन मसाले सब मिलाओ ना, नमक मिलाओ तो गीली ही रहती है, तो उसके जो कोफ्ते हैं ना वो पकौड़े वो अच्छे नहीं बनते हैं। ये देखिए उतनी लौकी जो कद्दूकस करके रखी थी उतना पानी निकला और इतनी लौकी निकली है, ये देखिए। तो बस अब इसमें, अब इसके मैं कोफ्ते तैयार करूँगी। तो मैं अंदाज से इसमें बेसन डाल दी हूँ, बेसन मिलाने डाल दी हूँ और मैं ज़्यादा मसाले इसमें यूज़ नहीं करती हूँ। हल्दी हम लोग के यहाँ तो हल्दी बेसन का मतलब कोई सी भी चीज़ बने तो हल्दी ज़रूरी है, तो हल्दी डाली हूँ, थोड़ा सा गरम मसाला डाली हूँ और अजवाइन। बेसन का कोई भी आइटम बनाती हूँ मैं अजवाइन उसमें ज़रूर ज़रूर डालती हूँ, क्योंकि बेसन जो है वो गैस कर, गैस बनाता है और अजवाइन जो है वो डाइजेस्ट करती है। तो बस इसी तरह से मैं इसको अच्छे से हाथ से मिक्स कर रही हूँ। और ये आपको रंग बिरंगी चूड़ियाँ दिख रही होंगी ना, तो ये जो है पूजा अभी जो तीजा संतान सप्तमी तो पूजा की चूड़ी है, तो इसीलिए मैं उसको डाल के रखी हूँ। तो ये देखिए, और हाथ से अच्छे से मिक्स होता है ना, इसलिए मैं उसको हाथ से मिक्स कर रही हूँ, चम्मच से ना उतने अच्छे से मिक्स नहीं होता है। और उसके बाद फिर मैं कढ़ाई चढ़ा दी हूँ गैस में और उसमें तेल डाल दी हूँ। और अब इसके मैं जो कोफ्ते हैं ना, इसको आप किसी भी साइज़ के निकाल सकते हैं, या तो आप उसको ओवल शेप दे सकते हैं या उसको जो टिक्की जैसे चपटे कर सकते हैं, लेकिन मैं सिंपल गोल गोल से ही बनाई हूँ। और देखिए इनको तलने में थोड़ा टाइम तो लगता है, लेकिन हमको इसको थोड़ा गैस को लो फ्लेम में ही रख के तलना पड़ता है, क्योंकि बेसन है ना, अगर थोड़ा सा भी कच्चा रह जाएगा तो वो नुकसान करेगा। तो हमको थोड़ा सा कम में लो फ्लेम में रख के इसको धीरे धीरे सेकना है ताकि अंदर तक अच्छे से ये पक जाए।
Hello everyone, welcome back to my channel life of Rashmi. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और मैं आज ज़्यादा कुछ नहीं दिखाऊंगी, आज का मेरा कोई vlog नहीं है। आज आज मैं आप लोगों के साथ रेसिपी SHARE करूँगी और वो रेसिपी है LAUKI KE KOFTE की। इस LAUKI KE KOFTE की रेसिपी को शायद मैं vlog के बीच में एक आध बार SHARE कर चुकी हूँ, शायद मेरे को कंफर्म नहीं है, लेकिन आज मैं सिर्फ रेसिपी ही SHARE करूँगी। तो चलिए देखते हैं, किचन में चलिए और मैं बनाती हूँ और देखते हैं कैसी बनती है। लौकी कद्दूकस करके और इसके पकौड़े बना के रख के चली गई थी। उसके बाद मैं पूजा वूजा करके अभी आई हूँ और अब इसके कोफ्ते की सब्ज़ी बनाऊँगी मैं। तो देखिए यहाँ पे मैं सबसे पहले तीन ठो बड़े-बड़े प्याज ले ली हूँ और प्याज को मैं कट कर रही हूँ। प्याज को मैं छोटे-छोटे कट नहीं कर रही हूँ, क्योंकि इसको मेरे को मिक्सर ग्राइंडर में इसको मेरे को ग्राइंड करना है, इसलिए बड़े-बड़े पीस ही काट रही हूँ, है ना। तो ये, ये देखिए मेरे प्याज कट गए हैं और मैं टमाटर ली हूँ। इसमें क्या टमाटर थोड़ा ज़्यादा डलते हैं कोफ्ते में तो ज़्यादा टेस्ट उसका अच्छा आता है। तो अच्छे लाल लाल मैं बड़े-बड़े टमाटर, करीब चार टमाटर मैं ली हूँ ताकि अच्छा टेस्ट आए उसका। इस अब टमाटरों को भी मैं कट करके रख दूँगी, वो भी मैं बड़े-बड़े पीसेस में ही काटी हूँ क्योंकि इसको भी ग्राइंड करना है हम लोगों को। ये देखिए, ये दालचीनी है, ये काली मिर्च है और तीन ठो मैं बड़ी बड़ी इलायची ली हूँ और ये तेज पत्ता है, इतना मैं ली हूँ। और ये प्याज हरी मिर्च कट करके रखी हूँ, तीन बड़े-बड़े प्याज थे और ये चार बड़ी बड़ी बड़े बड़े टमाटर थे, तो इनको भी कट करके रखी हूँ, ठीक है। अब इसको मैं मिक्सर ग्राइंडर में डाल के मैं इसको ग्राइंड करूँगी। तो ये, ये देखिए, है ना, ये और जो खड़े मसाले हैं ना, इसको भी मैं, ये काली मिर्च और दालचीनी, ये मैं इसी के साथ पीस दूंगी।
ये देखिए बड़ी इलायची भी मैं ऐसे कूट के, है ना, इसको भी पीसने में इसी में डाल दूँगी और तेज पत्ता भी इसी में डाल दूँगी। ये देखिए पूरे पूरे मसाले में इसमें डाल दी हूँ। अब इसको मैं ग्राइंड कर ले, कर लेती हूँ। तो मसाले वगैरह मैं सब पीस चुकी थी। उसके बाद मैं बोली चलिए अब कोफ्ते बनाती हूँ। तो गैस ऑन करके मैं उसमें कढ़ाई चढ़ा दी। कढ़ाई में तेल डाली हूँ। अब ये तेल मेरा अच्छा गर्म हो गया तो इसमें मैं सबसे पहले जीरा डाली हूँ और जीरा जब थोड़ा सा चटक गया है उसके बाद फिर मैं इसमें राई डाली हूँ। और जब ये दोनों थोड़ी सी चटक जाएगी तो ये मसाला जिसमें जो मैं अभी पीसी थी, जिसमें प्याज है और हरी मिर्च है है ना, ये सब मसाले जो खड़े मसाले वगैरह मिला के जो मैं पीसी थी तो वो पहले मैं मसाले डालूँगी। और ये टमाटर को मैं फिर जो कट करके रखी थी तो वो भी मैं पीस के, टमाटर भी मैं पीस के रख ली हूँ, है ना। अब ये मसाले को मैं अच्छे से भूनूँगी। अभी इसमें और भी कुछ मसाला नहीं डाली हूँ, सिर्फ जो मिक्सर ग्राइंडर में जो पीसी थी ना, बस वही मसाले हैं। अभी अच्छे से देखिए, अभी अच्छे से भुन चुका। अब इसमें मैं सूखे मसाले ऐड करूँगी, जैसे हल्दी पाउडर है, धनिया पाउडर है, कश्मीरी लाल मिर्च है। मैं तीखी लाल मिर्च तो यूज़ नहीं करती हूँ, और गरम मसाला है थोड़ा सा। तो बस यही मसाले मैं इसमें डालूँगी। और ये देखिए सूख गया ना, तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, जिससे कि मसाले अच्छे से भुन जाएं और जले नहीं। ये देखिए मसाला भी अच्छे से हो चुका है। ये देखिए बहुत अच्छे से मसाला हो चुका है। काफ़ी देर मैं इसको भुनी हूँ। कढ़ाई मतलब मसाला जो है कढ़ाई छोड़ने लगा था। और अब टाइम आ गया है कि मैं इसमें जो टमाटर है टमाटर ऐड कर दूँ, जो पीस के रखी थी टमाटर भी डाल दी हूँ। इसको थोड़ा सा मिक्स करके और जो जार है ना उसमें थोड़ा सा पानी डाल के, जिसमें टमाटर पीसी थी उसमें पानी डाल के वो भी इसमें डाल दूँगी। और अब इसको हमको अच्छे से पकाना है। और इसमें क्या है कि बहुत ज़्यादा ना ये जैसे बॉईल होने लगता है, खोलने लगता है ना, तो ये बहुत ज़्यादा इसके छींटे इधर उधर पड़ते हैं। आपकी गैस भी गंदी होगी और जो भी दीवार है सब गंदी होगी। तो इसको मैं फिर ढक ढक के पकाई हूँ, करीब सात, पाँच सात मिनट में इसको अच्छे से पकाई हूँ, लेकिन ढक ढक के। और एक एक दो दो मिनट के बीच में मैं इसको खोल खोल के हिलाती जाती थी ताकि एक ही उसमें रह के नीचे लगने न जलने न लगे। तो बस इसी तरह से मैं ये मसाले को तैयार करूँ। ये देखिए अलग से तेल दिख रहा है ना किनारे, तेल भी छोड़ने लगा और मसाला मतलब काफ़ी अच्छे से पक रहा है। अब इसको थोड़ी देर में और करूँगी, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है इसको करने के लिए, क्योंकि काफ़ी हद तक ये सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा हमारा ये जो मसाला ये तैयार हो चुका है।
इसको आप जितना पकाएँगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए, अभी मसाला हो चुका था, सूख गया था। अब इसमें मैं पानी डाल दूँ और पानी हमको इतना ऐड करना है कि हमको उसको किसके साथ खाना है। अगर हमको सिर्फ रोटी के साथ खाना है तो इसको हमको थोड़ा सा गाढ़ा रखना पड़ेगा, नहीं तो चावल के साथ खाना तो इसको थोड़ा सा पतला कर देंगे। तो ग्रेवी उसी हिसाब से तैयार करना है। तो ये देखिए, मैं ग्रेवी अच्छे से मेरी बॉईल हो चुकी है। अब इसमें मैं कोफ्ते डाल रही हूँ और कोफ्ते डाल के भी बहुत ज़्यादा देर नहीं, मुश्किल से दो से तीन मिनट इसको मैं पकाऊंगी, इसमें बॉईल होने दूंगी। अगर ज़्यादा देर करूँगी तो फिर पूरे जो कोफ्ते हैं ना वो पूरे उसमें घुल जाएंगे, टूट जाएंगे। दो तीन मिनट करने के बाद और फिर मैं इसको देखिए दो तीन मिनट हो जाएगा, फिर मैं इसको गैस को बंद करके और इसको मैं फिर थोड़ी देर ढक के रख दूँगी एक दो मिनट के लिए। तो जो भी इसमें, जो भी इसकी ग्रेवी है ना वो कोफ्ते के अंदर जो है एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो ये देखिए अब मैं ढक के रख दी हूँ गैस को बंद करके और अब खोली तो ये देखिए कोफ्ते हमारे बिल्कुल तैयार हैं। इसके अंदर अच्छी ग्रेवी भी चली गई है। अब इसको मैं प्लेट में निकाली, चूँकि देखिए हमको रोटी चावल दोनों के साथ खाना है तो इसको मैं बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखी हूँ। ये देखिए मैं आपको कट करके दिखाऊंगी और इसमें धनिया डाल दी हूँ गार्निशिंग के लिए। बहुत ही टेस्टी बने थे, मैं आपको कट करके दिखाऊंगी कितने सॉफ्ट हैं और पूरी मतलब इसके अंदर जो है ना पूरी ग्रेवी अच्छे से चली गई है, एब्जॉर्ब हो चुकी है। आप लोग ट्राई ज़रूर कर, आप लोग भी खा के देखिए और आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा और फिर COMMENT करके बताइएगा कि ये कोफ्ते आप लोगों को कैसे लगे।
देखिए आज की वीडियो मेरी बस यहीं तक थी। मैं कोफ्ते बना के आ गई हूँ और कोफ्ते बहुत अच्छे, बहुत टेस्टी बने हैं। आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा और COMMENT करके बताइएगा कि कैसे लगे आप लोगों को। तो ठीक है, आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक है। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक LIKE ज़रूर करिए, COMMENT करके बताइए और SHARE कीजिए अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में। और जो लोग मेरे चैनल पर आज नए आए हैं या जिन लोगों ने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए, जिससे कि नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच जाएंगी। ठीक है, तो फिर चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।